अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फ्रेंड्स, मैं विकास और आप देख रहे हैं मेरा चैनल Befikre. और आज मैं आया हूँ इंडिया की नेवल शिप पे जो डॉक कर रही है कुवैत में, और यहाँ पर का नज़ारा देखने से ही बनता है। और यहाँ पर कैसे आया मैं, क्या क्या किया, इस वीडियो में पूरा आपको बताया जाएगा। फ्लैशबैक पीछे ले जाके कहाँ से मैंने यहाँ का रजिस्ट्रेशन किया, कैसे किया, everything will be in this video. So लेके चलते हैं आपको। मेरी जर्नी शुरू होती है शर्क पोर्ट से। मैं जब शर्क पोर्ट आया, कार पार्क करने के बाद मेरा जो ईमेल था उसे वेरिफिकेशन कराने के बाद मेरे को बस में एंट्री मिल गई। बस में मैं बैठ के अपनी आगे की जर्नी करता हूँ। पोर्ट के अंदर खाली बस जा सकती है, तो मैं बस में बैठ गया और ये बस मुझे जो नेवल शिप थी उसके पास लेके आ गई। ये है नेवल शिप। बस ने मुझे यहाँ पे ड्रॉप कर दिया। उसके बाद मैं क्यू में बना के इस नेवल शिप का टूर करने के लिए निकल पड़ा। सो ये है यहाँ का नज़ारा और इसी तरीके से मैं ये जो टूर पूरा करूँगा बाकी लोगों के साथ और धीरे धीरे आपको भी ये टूर में शामिल करूँगा। सो अब टाइम था इस बोट में बोट करने का, तो ये रास्ता था, इससे हम लोग जाएंगे बोट के अंदर और बोट के अंदर जाके आपको दिखाऊंगा कि यहाँ पर क्या क्या है। और यहाँ पर 3 नेवल की शिप है जो इंडिया से आई हुई है और तीनों का जो टूर मैं कोशिश करूँगा कवर करने के लिए इस वीडियो में, और एक एक करके तीनों में जाऊँ के मैं दिखाऊंगा कि वहाँ पर क्या क्या है और कैसा होने वाला है।
जो आप बस देख रहे हैं, इस बस के अंदर मैं आया था और इस बस से फिर मैंने इस तरीके से एंट्री ली।
सो बने रहे हमारे साथ।
और ये है हमारे यहाँ की फर्स्ट नेवल शिप। अपने देश की शिप और अपने देश के फ्लैग को देख के काफ़ी गर्व होता है। Look at the chain. और इस शिप में सिर्फ इंडियन लोगों ही अलाउड है। इंडियन एम्बेसी ने बहुत अच्छा अरेंजमेंट किया है जिससे कि हम जो इंडियन लोग हैं अपनी कंट्री की ग्लोरी को देख पाए और गर्व महसूस कर पाए। मेरे पीछे देख रहे हैं, this is anti aircraft gun, जिससे कि अगर कोई एयरक्राफ्ट आ रहा होता है या फिर कोई खतरा होता है उसको शूट करने में ये शिप सक्षम होती है और अपने दुश्मन को इन्हीं गन्स के संग वो ख़त्म कर सकती है। आगे की जर्नी मैं लेके चलता हूँ। We are going to this side और होप करता हूँ कि आपको मज़ा आएगा। काफ़ी अच्छी फ़ोटो क्लिक कराते हुए, because ये अपॉर्चुनिटी जो है वंस इन the life time है, because इस तरीके से नेवी शिप में आने का मौका बहुत ही कम मिलता है। So this is a really good opportunity, so हम इंडियंस को छोड़नी नहीं चाहिए। वाह, ये यहाँ का बैकयार्ड है इस शिप का, आप लोग देख सकते हैं। एंड ये है पोर्ट जहाँ पर ये शिप डॉक कर रही है। और अभी हम ऊपर ले चलते हैं आपको और दिखाते हैं ऊपर क्या है। बोट्स, अगर दुश्मन आसपास हो तो इन बोट्स में जाके उनको डिस्ट्रॉय किया जा सकता है। इसमें टूल्स, मशीनरी। मेरा पहली बार टूर है किसी नेवल शिप पर, सो काफ़ी अच्छा लग रहा है। अभी और ऊपर चलते हैं और देखते हैं वहाँ पर क्या है। एक और ऊपर जाएंगे और वहाँ से व्यू देखेंगे कि कैसा है। होप करते हैं कि बहुत ही अच्छा होगा सब। दूसरी शिप है, ये वाइट वाली भी इंडिया की है। सो पहले ये ग्रे वाली शिप को हम लोग पूरी तरीके से घूम लें, फिर हम चलते हैं। शिप के टॉप पर काफ़ी गर्मी है पर अच्छा लग रहा है, ये देखिए। और ये है गन मशीन दुश्मन के लिए छक्के छुड़ाने के लिए।
For satellite communication. Those two circles below, those are for communication purpose. And this is called as pelorus. It is a kind of compass. So
You know the
not to find what direction we are going. If there is another ship, there will be another box kind of ship. So with this we can see and that ship at what angle that is, so that we can alter and whatever the angle based on that.
और आप देख सकते हैं कि Good afternoon, यहाँ का हेलीकॉप्टर।
Good afternoon, sir.
This is अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। और अगर आप लोगों ने सब्सक्राइब कर रखा है तो प्लीज़ बेल आइकन के दबा के सारा जितने भी नई वीडियोस की जो नोटिफिकेशन है वो आपके पास आ जानी चाहिए। और आप हमें इंस्टाग्राम पे भी बिल्कुल फॉलो करें।
मेरे को बहुत गर्व है कि आज मैं इस नेवल शिप पे आया हूँ और आप लोगों से मिला। जय हिंद। Thank you. Look at the size of the ship.
अभी हम लोग इस पे घूम के आ चुके हैं और वाइट वाली पे जो पीछे दिख रही है उस पर भी। अब लेके चलते हैं आपको इस तरफ। This is the third one जो मेरे से रह गई है, इसका नाम है। सो चलते हैं यहाँ पर और देखते हैं यहाँ पर क्या क्या है और इस पर क्या क्या है। तो लेके चलते हैं अंदर की तरफ। हेलो, और मैं आ चुका हूँ अंदर। नहीं, हम लोग पोर्ट के अंदर, शिप के अंदर। तो you can see कि शिप के अंदर किस तरीके का माहौल होता है एंड किस तरीके की नैरो नैरो गलियाँ होती है और किस तरह से लोगों को निकलना होता है। तो you can see to shoot the enemies, the guns to safeguard ourselves and our nations. So ऐसी गन्स काफ़ी सारी लगी हुई है इस नेवल शिप पे। आगे दिखाते हैं डॉक इस बोट का, इस नेवल शिप का, जहाँ पर again anti craft machine gun लगी हुई है। बहुत अच्छा फुल डे, मज़ा आया। होप करते हैं कि आज का जो ये वीडियो है आपको काफ़ी पसंद आया होगा, because this is exclusive video जिसके अंदर हम लोगों ने इंडिया की जो नेवल शिप थी जो डॉक कर रही थी कुवैत में, उसकी को पूरी दिखाने की पूरी कोशिश की। अब ये वीडियो मैं यहीं पे ख़त्म करता हूँ, मिलता हूँ आपको बाद में, but do subscribe my channel. Bye.